आप सभी के फ़ोन में गूगल Photos ऐप होगा ही होगा। जैसा कि देख सकते हैं मेरे इस फ़ोन के अंदर गूगल Photos ऐप है और इसी गूगल Photos के अंदर आपको एक ऐसा सेटिंग करना है, एक नहीं तीन चार सेटिंग करना है जो कि बहुत हिडन हिडन है। उन्हीं सभी सेटिंग को कर कर आप सभी अपने 10 साल पुराने फ़ोटोज़ को वापस रिकवर कर सकते हैं। डिलीट हो गए हैं तो उसे वापस ला सकते हैं, फ़ोन खो गया तो उसे वापस ला सकते हैं, Phone Format हो गया फिर भी आप उसे वापस ला सकते हैं। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आपको जो प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा फोटोज सेटिंग, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि आपको ढेर सारे सेटिंग देखने को मिल रहे होंगे। जितने भी आपके गूगल Photos के अंदर सेटिंग्स है सभी हिडन सेटिंग आपको यहीं पे देखने को मिल रहे होंगे। तो सबसे पहला सेटिंग आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक बैकअप का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और इसको सबसे पहले तो ऑन कर देना है। और यहाँ पे आपको मेल आईडी सेलेक्ट करना है कि आप ये काम किस मेल आईडी पे करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे दूसरा वाला मेल आईडी सेलेक्ट करता हूँ, इसी पे मैं करना चाहता हूँ। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे पंद्रह जीबी बिल्कुल फ्री में मिलता है स्टोरेज। मैं पंद्रह जीबी तक का फ़ोटोज वीडियोज अपने गूगल ईमेल आईडी पे अपलोड कर सकता हूँ। तो देख सकते हैं कि ये हमारा ऑन हो चुका है। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है बैकअप का क्वालिटी। कि मान लो कि आपका फ़ोटो की क्वालिटी एकदम बेस्ट है, लेकिन आपने सेटिंग किया ही नहीं, बाद में पता चला कि यार मैं जब रिकवर कर रहा हूं तो फ़ोटो मेरा एकदम ख़राब आ गया। तो यहाँ पे आपको बैकअप क्वालिटी पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए मेरा बाय डिफ़ॉल्ट ओरिजिनल क्वालिटी पे है, देख सकते हैं ओरिजिनल क्वालिटी पे है। अगर आपका यहाँ पे स्टोरेज सेवर सेलेक्टेड होगा तो यहाँ पे आपको ओरिजिनल क्वालिटी पे सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पे आप सभी को बैक करना है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही मैंने ऑन किया जैसे ही मैंने ऑन किया देख सकते हैं कि यहाँ मेरा चौवन एम बी साठ एम बी का फ़ोटो अपलोड होना शुरू हो चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से अगर आपके पास वाईफाई नहीं होगा तब तो आपका पूरा ख़त्म हो जाएगा नेट, एक दिन में ही ख़त्म हो जाएगा। देख सकते हैं छिहत्तर एम बी अपलोड हो गया। तो आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग करना होगा। तो यहाँ पे आप सभी को मोबाइल डेटा यूजेज का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए मेरा नो डेटा लिमिट सेट है, यानी कि एकदम अनलिमिटेड अपलोड हुए जा रहा है हुए जा रहा है। तो यहाँ पे आपको 30 एम बी पर डे सेट कर देना है। तो यहाँ पे जब 30 एम बी करोगे तो आपका डेली का 30 एम बी ही फोटो अपलोड होगा गूगल Photos पे। तो ये देखिए मैंने बैक किया तो आप देखिए यहाँ पे एक सौ तिरसठ एम बी अपलोड हो चुका था सेटिंग ऑन करते करते, लेकिन अब भी यहाँ पे देखिए अभी भी अपलोड हो ही रहा है। मेरा यहाँ पे वाईफाई से कनेक्टेड है इसीलिए धड़ाधड़ धड़ाधड़ अपलोड हुए जा रहा है। अगर मैं यहाँ पे डेटा वाईफाई बंद कर देता हूँ तो अब देखिए कि ये मेरा अपलोड होना बंद हो जाएगा। देख सकते हैं 225 पे रुक चुका है। तो इस तरीके से अगर आप मोबाइल से कनेक्टेड रहेंगे तो आपका कम अपलोड होगा, सिर्फ 30 एमबी का ही अपलोड होगा। और अगर आप वाईफाई से कनेक्टेड होंगे तो आपका अनलिमिटेड फ़ोटो अपलोड होना शुरू हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमने यहाँ पे इसको बैक कर दिया। अब यहाँ पे अगला आपको क्या काम करना है कि यहाँ पे बैकअप के अंदर ही आपको यहाँ पे बैकअप डिवाइस फोल्डर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे आपको सभी को ऑन कर देना है। सभी को ऑन करने से आपको क्या होगा कि जितने भी आपके गूगल फ़ोटोज़ के अंदर जितने भी फ़ोटोज़ होंगे, वीडियोज़ होंगे, किसी भी फोल्डर के अंदर होंगे, तो यहाँ पे सबके सब आपका यहाँ पे अपलोड हो जाएगा आपका गूगल फ़ोटोज़ के अंदर। तो आपको एक भी फ़ोटो आपका मिस नहीं होगा, जितने भी फ़ोटोज होंगे सब के सब आपका अपलोड हो जाएगा और आपको एक भी फ़ोटोज़ का बाद में टेंशन नहीं रहेगा। तो देखिए यहाँ पे अब मेरा जो गूगल फ़ोटोज़ का है अभी भी देखिए कुछ कुछ अपलोड हो ही रहा है, तो शायद 30 एमबी का लिमिट अभी ख़त्म नहीं हुआ होगा। तो देख सकते हैं कि अभी भी शायद अपलोड हो ही रहा है। यहाँ पे मेरा डेली का 30 लिमिट सेट है, तो यहाँ पे अढ़ाई सौ एम बी हो गया है। अब हम बैक करते हैं तो यहाँ पे गॉट it पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं कि यहाँ पे अपलोड हो रहा है। देख सकते हैं कि मेरे कितने फ़ोन के अंदर फ़ोटोज है, तिहत्तर सौ चौवालीस फ़ोटोज है। तो सोचो यार कि अगर इतना सारा फ़ोटोज अगर मेरा डिलीट हो जाएगा तो मेरा क्या हाल होगा। तो आप सभी इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर गूगल फ़ोटोज़ के अंदर बैकअप ऑन करके आप आराम से अपने गूगल फ़ोटोज़ के बैकअप ले सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे मोबाइल डेटा का लिमिट जो है वो रीच हो चुका है, मतलब कि मेरा 30 एमबी गूगल फ़ोटोज़ पे अपलोड हो गया है और यहाँ पे ये आज के लिए रुक गया है। अगले दिन ये ऑटोमेटिक फिर से स्टार्ट हो जाएगा, मेरा बैकअप होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से आप सभी अपने गूगल फ़ोटोज़ के अंदर सबसे पहले तो आपको बैकअप लेना होगा। उसके बाद अब मान लो कि बैकअप आपने ले लिया, आपका ये चौहत्तर सौ इकतालीस फ़ोटो अपलोड हो गया गूगल फ़ोटोज़ पे। मान लो कि ये आपका फ़ोन खो गया, चोरी हो गया, आपने अपने फ़ोन को फॉर्मेट कर दिया, फिर भी आप जब इस मेल आईडी को अपने किसी भी फ़ोन में लॉगिन करोगे तो वहाँ पे आपका सारा का सारा फ़ोटो वापस आ जाएगा। मैंने इस ईमेल आईडी के अंदर सारा फ़ोटो बैकअप लेकर रखा हूँ। तो देखिए यहाँ पे चार साल पहले का फ़ोटो ये मुझे यहाँ पे दिखा रहा है। देख सकते हैं कि चार साल पहले का फ़ोटो, आज से देख सकते हैं 30 मई 2019 का ये फ़ोटो मुझे यहाँ पे बैकअप करके दिखा दिया। तो ये सुविधा आपको तभी मिलेगा जब आपने अपने गूगल फ़ोटोज़ के अंदर बैकअप को ऑन करके रखा होगा। तब देख सकते हैं कि यहाँ पे ये भी 10 मई 2019 का वीडियो है।
और ये मेरा यहाँ पे बैकअप होकर रखा हुआ है। तो मैंने अभी आपको क्या कहा था टाइटल और थंबनेल में कि आपका 10 साल का भी फोटो वापस रिकवर कर सकते हो, लेकिन आपको वही सेटिंग करके रखना होगा जो मैंने अभी आपको बताया है। जब तक ये सेटिंग आप ऑन करके नहीं रखोगे अपने गूगल फोटोज़ के अंदर, तब तक आप अपने गूगल फोटोज़ से किसी भी फ़ोटो को वापस रिकवर नहीं कर सकते हो। तो यही था दोस्तों जो आप सभी को बहुत सारे लोग नहीं बताते, बस कह देते हैं कि 10 साल का फ़ोटो आप वापस रिकवर करो गूगल फोटोज़ से, लेकिन होता क्या है कि आपको बस बैकअप के लिए बता देंगे, लेकिन ये नहीं बताएंगे कि अगर आपका करंट डिलीट हुआ है, बैकअप लेने से पहले डिलीट हुआ है, तो वो आपका वापस नहीं होगा। अगर आपने बैकअप कर लिया है गूगल फोटोज़ पे और फिर आपका गूगल फोटोज़ से कोई भी फोटो डिलीट हुआ होगा या फिर फाइल मैनेजर से ही कुछ भी डिलीट हुआ होगा तो आप उसे रिकवर कर सकते हैं, लेकिन पहले बैकअप ऑन रहेगा तभी कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको और भी यहाँ पे आपको बताते चलूँ कि अगर कोई भी फ़ोटो आपका गूगल फ़ोटोज़ से डिलीट हुआ होगा तो आप उसे वापस ला सकते हैं, ये चीज़ मैं आपको गारंटी कहता हूँ। लेकिन ये गूगल फोटो से डिलीट हुआ होगा उसे ही आप वापस ला सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, लाइब्रेरी के अंदर क्लिक करना होगा, फिर यहाँ पे आपको एक बीन का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना होगा और देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा दो वीडियो जो है वो डिलीट हो रखा है। तो यहाँ पे आप इन्हें सेलेक्ट करके वापस रीस्टोर ऑल के ऊपर क्लिक करके आप इन्हें रीस्टोर कर सकते हैं। और अगर यहाँ पे आपका 30 दिन या फिर 60 दिन कंप्लीट हो जाएगा तो आपका ये हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो यहीं से आप अपने कुछ फ़ोटोज़ को रिकवर कर सकते हैं। बाकी अगर आपका बैकअप ऑन है तो आप 10 साल क्या 15 साल के भी फ़ोटो वापस रिकवर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को अभी तक ऑन नहीं किए हो तो उसे भी ऑन कर लीजिएगा।